स्वाद और सेहत से भरपूर, गर्मियों में ताकत देने वाले और सेहत से भरपूर, मुँह में घुल जाने वाले ये laddu ki recipe आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी। एक लड्डू अगर आप रोज़ खा लें तो आपकी हर कमजोरी दूर होगी और बनाना इतना आसान और घर के सामान से जो हमारे घर में अवेलेबल होता है उससे ये लड्डू बहुत ही मिनटों में बन जाते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपका स्वागत है मेरे YouTube channel Busy Mom Learning Centre में। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तो इस लड्डू को बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है एक कटोरी मखाने, जिसको हम फॉक्स सीड भी बोलते हैं। यहाँ पर मैंने 25 ग्राम ये मखाने लिए हैं। क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग इसमें कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो बस अब हम इनको भूनेंगे। मखाना कैल्शियम, आयरन और प्रोटीन से भरपूर होता है। मखाना सेहतमंद गुणों से भरपूर होता है। एंटीऑक्सीडेंट, एंटी एजिंग गुणों से भरपूर मखाना खाने से स्किन का ग्लो बढ़ता है। कैल्शियम के गुणों से भरपूर मखाना खाने से हड्डियाँ मजबूत बनती हैं, इम्यूनिटी को बढ़ाता है, खून की कमी को दूर करता है, याददाश्त तेज करता है और हमारे पाचन तंत्र को भी मजबूत करता है। तो इसको लो टू मीडियम आंच पर हमने इसको इस कुरकुरे होने तक इस तरह हमने भून लिया है। इसको निकाल लेते हैं प्लेट में। तो यहाँ पर हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। तो ये मखाना आप इसमें ज़रूर ऐड कीजिएगा, कैल्शियम आयरन से भरपूर होता है और साथ ही इसके कई बेनिफिट होते हैं। तो मखाना हमने प्लेट में निकाल लिया है। अब हम उसी कढ़ाई में डालेंगे अपने यहाँ पर थोड़ी सी मैंने यहाँ पर लिया है खरबूजे के बीज। तो ये गर्मी में बहुत ठंडक देते हैं और ये इसकी तासीर भी ठंडी होती है। तो आप गर्मियों में मैंने यहाँ पर कोई भी ड्राई फ्रूट लिए हैं वो गर्मी से रिलेटेड लिए हैं, क्योंकि ये ड्राई फ्रूट बिल्कुल गर्म नहीं होते हैं। ये ड्राई फ्रूट आप गर्मियों में इन लड्डुओं में बनाकर डाल सकते हैं, क्योंकि इनकी तासीर बिल्कुल ठंडी होती है। तो खरबूजे के बीज के भी अपने अलग फ़ायदे होते हैं। ये याददाश्त को बढ़ाता है, इम्यूनिटी बूस्ट करता है, कैल्शियम आयरन इसमें भी भरपूर मात्रा में होती है। तो यहाँ पर मैंने इनको भी लो आंच पर भून लिया है। इसको उसी प्लेट में निकाल लेते हैं। अब उसी कढ़ाई में हम ऐड करेंगे थोड़े से बादाम। यहाँ पर मैंने ज़्यादा बादाम नहीं लिए हैं, थोड़े से ही बादाम लिए हैं। अक्सर कर आजकल ऑनलाइन क्लासेस होती हैं और बाहर की कोई चीज़ों में इतनी ताकत नहीं होती है, तो आप ये लड्डू बनाकर उनको दे सकते हैं, क्योंकि बादाम में अनेक तत्व होते हैं, मैग्नीशियम, प्रोटीन वगैरह होता है जो बच्चों की याददाश्त को भी तेज़ करता है। तो यहाँ पर आप इस ड्राई फ्रूट को डालकर इन लड्डुओं को बना सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी होते हैं और ताकत से भरपूर होते हैं। तो इसको भी मैंने थोड़े से भून लिए हैं। इसमें मैंने थोड़े से काजू ऐड किए हैं। काजू भी मैंने यहाँ पर थोड़ी सी क्वांटिटी में लिए हैं। अगर आप चाहें तो इनको स्किप भी कर सकते हैं। इनको भी लो आंच पर हम भून लेंगे। काजू खाने से शरीर को एनर्जी मिलती है, ब्लड प्रेशर कंट्रोल रहता है, हड्डियाँ मजबूत बनती हैं और खून की कमी को भी दूर करता है।
इसमें protein, iron, minerals, magnesium, phosphorus, selenium, calcium बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है तो ये एनर्जी से भरपूर होता है तो आप इसको भी ड्राई फ्रूट्स को ऐड कर सकते हैं अपने लड्डू में। तो ये भी हमने लो आंच पर भून लिए हैं और उसी प्लेट में हम निकाल लेंगे। तो ये निकालने के बाद इस कढ़ाई में हम ऐड करेंगे थोड़े से यहाँ पर खसखस लिया है मैंने, जिसको पॉपी सीड भी बोलते हैं। यहाँ पर मैंने दो चम्मच खसखस लिया है। खसखस की भी तासीर ठंडी होती है और इसके भी अनेक फ़ायदे होते हैं। इसमें ओमेगा सिक्स फैटी एसिड होता है, कैल्शियम, मैग्नीशियम, फाइबर अच्छी मात्रा में पाया जाता है। इससे अनिद्रा की समस्या भी दूर होती है और वज़न घटाने में भी ये बहुत हेल्प करता है। तो इसके भी अनेक बेनिफिट होते हैं। तो ये गर्मी में ऐसे ड्राई फ्रूट्स हैं जिसको आप आसानी से खा सकते हैं। तो इसको भी हम लो आंच पर भून लेंगे और उसको इसी प्लेट में हम निकाल लेंगे। तो सारे ड्राई फ्रूट मैंने इसमें ऐड कर लिए हैं। अब यहाँ पर मैंने लिया है एक कटोरी dry coconut होता है, उसको मैंने ग्रेट कर लिया है। आप चाहें तो यहाँ पर डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर भी ले सकते हैं। आप अगर नॉर्मल आपके घर में गोला है तो आप उसको कद्दूकस कर लीजिए, या आप उसको चाहें तो छोटे छोटे पीसेस में कट करके भी यहाँ रोस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स को हम सारे रोस्ट कर लेंगे और तो इसको भी हम लो आंच पर भून लेंगे। ड्राई फ्रूट रोस्ट करने से लड्डुओं में टेस्ट भी अच्छा आता है और इसकी सेल्फ लाइफ भी बहुत बढ़ जाती है। आप इसको कई दिनों तक स्टोर भी कर सकते हैं और ये बिल्कुल ख़राब नहीं होते हैं। जब भी आपका खाने का मन करे तो खाने के बाद या खाने से पहले आप इस लड्डू को खा सकते हैं। तो मैंने गोला को भी उसी ड्राई फ्रूट के साथ मिक्स कर लिया है। यहाँ पर मैंने एक कटोरी desi ghee लिया है। आप यहाँ पर कोई भी ऑयल ले सकते हैं, लेकिन लड्डू बनाने का खास मज़ा उसी में आता है desi ghee में। तो आप desi ghee में हो सके तो ज़रूर बनाइएगा। तो एक कटोरी मैंने यहाँ पर लिया है गेहूँ का आटा, इसको हम लो टू मीडियम आंच पर भून लेंगे। एक कटोरी मैंने घी लिया है और एक ही कटोरी मैंने गेहूँ का आटा लिया है। इसको अच्छे से हमें भूनना है जब तक कि ये अच्छे से थोड़ा खुशबू नहीं आने लगती इसके अंदर और ये अच्छे से थोड़ा भुन नहीं जाता, इसका थोड़ा सा कलर भी चेंज हो जाएगा। गेहूँ के आटे डालने से इस लड्डू में बाइंडिंग अच्छे से हो जाएगी। तो यहाँ पर आप गेहूँ का आटे की जगह कोई भी चीज़ डाल सकते हैं। तो थोड़ी देर में ये देखिए आटा हमारा भुनकर रेडी हो गया। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से ये भुनने लगा है, खुशबू भी बहुत अच्छी आने लगी है। तो ड्राई फ्रूट हमारे ठंडे हो गए हैं तो हम इनको ग्राइंडिंग जार में पीस लेते हैं। तो ये बिल्कुल ठंडा करने के बाद ही हम इसको पीसेंगे, थोड़ा भी गर्म ना हो, आप ध्यान रखिए, बिल्कुल ठंडा करने के बाद ही हम इसको पीसेंगे। तो सारे ड्राई फ्रूट्स को मिक्सी जार में हम डाल लेते हैं और इसको हम पीस लेंगे। हमें बारीक पाउडर नहीं चाहिए, थोड़ा दरदरा पाउडर ही हम रखेंगे। तो ड्राई फ्रूट डालने के बाद इसको ग्राइंड कर लेते हैं। ये देखिए मैंने इसका पाउडर तैयार कर लिया है, बिल्कुल बारीक नहीं किया, थोड़ा सा मैंने यहाँ दरदरा रखा है। आटा भी हमारा हल्का सा ठंडा हो गया है तो इसको थोड़ा सा इस तरह चला लेते हैं, क्योंकि ज़्यादा गर्म आटा होगा तो हम लड्डू को बांध नहीं पाएंगे। थोड़ा से इसको चलाने से ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा। इसमें ऐड कर देंगे ड्राई फ्रूट का जो पाउडर तैयार करके रखा था सारा इसमें ऐड कर देंगे।
तो ये मैंने इसमें डाल दिया है। इसमें ऐड करेंगे, मैंने यहाँ पर एक कटोरी बूरा लिया है। आप चाहें तो यहाँ पर sugar powder भी डाल सकती हैं। मैंने यहाँ पर बूरा लिया है, इसको डालना ऑप्शनल है। तो यहाँ पर इसको डालने के बाद तीनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इन लड्डुओं को कभी भी बना कर रख सकते हैं, जब भी भी आपको किसी तरह की कमजोरी महसूस हो या ये कुछ भी आपको लगे कि हमको शरीर में कोई दिक्कत हो रही है तो आप इन लड्डुओं को बनाकर स्टोर कर सकते हैं। बच्चे, बूढ़े सबको ये लड्डू बहुत ही पसंद आएँगे और घर में आसान से बनने वाले हैं। और दूसरी बात, हमने इसमें कोई भी केमिकल वगैरह यूज़ नहीं किया है, क्योंकि घर में हम बनाते हैं तो वो शुद्ध तरीके से बनाते हैं और बाज़ार में जो हम भी मिठाई लाते हैं उसमें कई तरह की मिठाइयों में केमिकल होता है। तो यहाँ पर मैंने फ्लेवर के लिए ऐड किया है एक चम्मच इलायची पाउडर, थोड़ी सी मैंने यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर भी ऐड किया है। आप चाहें तो उसको स्किप भी कर सकते हैं। काली मिर्च डालने से इसमें और भी अच्छा फ्लेवर आएगा और काली मिर्च के अनेक फ़ायदे होते हैं। तो देखिए मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसको हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे तो ये देखिए इस तरह बन रहा है, तो हमारे लड्डू अच्छे से परफेक्ट बनने के लिए तैयार है। थोड़े से यहाँ पर मैंने पिस्ता के कतरन लिए है, आप चाहें तो इसमें ऑप्शनल है डाल सकते हैं, नहीं चाहें तो आप इसमें वो स्किप कर सकते हैं। तो इस तरह हम लड्डुओं को बांध लेंगे। लड्डू का साइज आप अपने अकॉर्डिंग छोटा या बड़ा कर सकते हैं। ये देखिए कितना परफेक्ट लड्डू तैयार हुआ है। तो इसी तरह बाकी के लड्डू भी हम तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए हमारे लड्डू हो गए हैं तैयार। इतने टेस्टी कि गर्मियों में आप इसको एक बार नहीं कई बार बनाएंगे। तो ये गर्मियों में बनने वाले टेस्टी और हेल्दी लड्डू रेडी हो गए। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए आपको ये laddu ki recipe कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।